नमस्कार मेरा नाम है गौरब और आप देख रहे हैं TV24 नेटवर्क इंडिया वोस्स पाकिस्तान एक ऐसा मैच और एक ऐसा लम्हा कि इस मैच का इंतिजार अगर आप क्रिकेट प्रेमी नहीं भी है फिर भी करते हैं और जैसे ये मैच आता है दुनिया भर के लाखो फैंस और लाखो भारते क्रिकेट फैंस बन जाते हैं क्योंकि उन्हें हर हाल में पाकिस्तान ने खिलाफ क्रिकेट मैच में जीत चाहिए होती है टीम इंडिया से और आखिरकार वो दिन आ गया है आज 8 तारिक है और एक दिन से भी कम समय बचा है जब टीम इंडिया पाकिस्तान ने खिलाफ दो-दो हाथ करते हुए नजर आएगी कर्यारी नौ तारिक को उससे पहले आपको सारी चीजें बताएंगे कि कैसी रहने वाली है पिच्च क्या है पिचला रिकॉर्ड क्या टीम इंडिया बादी मार सकती है या पाकिस्तान भारी पढ़ सकता है जो कुछ भी है सब आपको एक एक करके बताएंगे तो सबसे पहले बात करतें पीच की अब पिच पर अगर नजर डालते हैं तो पीच हमने देखा था कि न्यू यॉक में जहां पर इंडिया वह सुस्टान इंडिया मैस तो जीट जाती है लेकिन जिस तरह की पिच रहती है वह हम सब ने देख को एक मैच आएगा याद जहां पर जो वाब अप मैस था वहां पर भी कुछ ऐसी पिच नजर आ रही थे जब इंडिया और मंगलादेश एक दूसरे के आमने सामने थी और फिर उसके बाद एक और मैच आता है जहां पर श्रिलंका और अफ्रिका सामने थी श्रिलंका थाएदה किसे होगा नुकसान किसे होगा ये बड़ी बात है तो जब टीम इंडिया को हम देखेंगे तो जिस तरह से तीम पर कि आये यूएसे से लेकिन वहां पर भी नहीं जीत पाए और वहां पर यूएसे जी टीम के खिलाब भी सिर्फ 169 बना सके तो उनके लिए मुश्किल रहने वाली है जो अभी तक नजर आ रहा है अब इसके बाद हम बात करेंगे अगर पिछले रिकॉर्ड की कि पिछला रिकॉर्ड क पाकिस्तान नहीं जीत पाया है लेकिन यहां पर भी जो नतीजा है वो शे एक रहा है टीम इंडिया जीत चुकी है अब पाकिस्तान नहीं जीत चुकी है किस में एक मैच धीता धुरूर था टीम इڈकर लेकिन वो टीम इंडिया के लिए बहुत खराब दिन था ना उतिम बाद की बन्ले बाद के गेंद बाद की चली थी और पाकिस्तान वो मैच 10 डामाडोल होगा जब आप USA डैसी टीम के खिलाफ हार कर आ रहे होते हैं तो अभी चाहे हम on paper देखें या किसी बितारा से देखें फॉर्म के अधार पर टीम इंडिया ही आपको जबर्दस नजर आ रही है जिस तरह से कप्तान ही कर रहे है रोजशर्मा और रोजशर्मा की फॉर्म भी वापस आ चुकी है ये एक बड़ा फाइदा है टीम इंडिया के लिए जो की IPL में आउट ओफ फॉर्म नजर आ रहे थे तो टीम इंडिया हर तरह से अच्छी नजर आ रही है लेकिन वहीं पाकिस्तान कप्तान बाबार आदम ने जरूर चेवाली सट मनाए USA के खिलाफ लेकिन 43 गेंदों का सामना किया और बाकी बल्लेवाद में शदाप खान जरूर एक इंप्रिसिव नजर आ रहे है बैट में चाहे बॉलर की बात कर ले शदाप खान बॉलिंग भी जबरदस करते हैं बल्लेवाद जितों की थी लास बैट में तो उनसे थोड़ा सबच कर रहना पड़ेगा टीम इंडिया को वो खतरनाक थाबित हो सकते हैं न्यू यॉर्क की उस पिच पर और बाकि शाहिन अफ्रीद या फिर पाकिस्तान उलट फिर कर रहा है जो भी आपको लगता जियल दें दो कॉमेंटर की बताईए